Hi students, good morning all of you. आज मैं पढ़ने वाले हैं क्लास नाइन्थ का Geography Lesson 1, जिसका नाम है साइज एंड लोकेशन। तो हम इंडिया के बारे में बात करने वाले हैं कि इंडिया का लोकेशन और साइज क्या है हमारे वर्ल्ड के मैप पर, इसे हम ध्यान से समझने का प्रयास करेंगे। देखते हैं, India is one of the ancient civilizations in the world. India का जो सभ्यता है वो पूरे विश्व में, में से एक है, क्योंकि हड़प्पा का जो सभ्यता आती है हमारी, जो पढ़ते हैं हम लोग, वो पुराने सभ्यता में से आती है। It has achieved multifaceted socio economic progress during the last 5 decades. India पिछले 50 सालों में अपने, अ, कई सारे प्रोग्रेस किए हैं, कई सारे डेवलपमेंट किए हैं सामाजिक और इकोनॉमिक, अ, मायने में। It has moved forward displaying remarkable progress in the field of agriculture, industry, technology and overall economic development. बताया जाता है कि इंडिया जो है आगे आने वाले समय में कई सारे फील्डों में, में एक महत्वपूर्ण तरक्की की है, विकास किया है, जैसे एग्रीकल्चरल के फील्ड में, इंडस्ट्रीज में, टेक्नोलॉजी में, या फिर और सारे इकोनॉमिक डेवलपमेंट में। ठीक है, India has also contributed significantly to the making of the world history. India का योगदान वर्ल्ड के इतिहास में भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान रखता है। तो हम आते हैं आज मेन टॉपिक पे। जो हमारा टॉपिक है वो है आपका लोकेशन। इंडिया आखिर है कहाँ पर, वर्ल्ड के, अ, मैप में या वर्ल्ड में इंडिया का लोकेशन है क्या, हम यहाँ समझने का प्रयास करेंगे। ओके, तो यानी कि India is the vast country. India एक बहुत बड़ी कंट्री है, छोटा भी नहीं है। Laying entirely in the northern hemisphere. अब देखिए कह रहा है कि इंडिया का पूरा भाग जो है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है। तब हेमी, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर क्या है, थोड़ा सा मैं बात कर लेता हूँ आपके इस, अ, ग्लोब नुमा चार्ट, अ, ये मैप पर। तो हम देखते हैं ग्लोब को ध्यान देखेंगे तो यहाँ पर ग्लोब को चार भागों में डिवाइड करने का प्रयास किया गया है। एक ये लाइन है, आप देख डॉटेड लाइन देख रहे हैं आप, तो इसको हम लोग बोलते हैं जीरो डिग्री। यहाँ पर देख लीजिए जीरो डिग्री लिखा भी है, जीरो डिग्री, और ये और एक जीरो डिग्री यहाँ पर है, देख रहे हैं आप लोग। तो एक बता दूं कि जो ये लाइन है, जो, आ, मतलब हॉरिजॉन्टल लाइंस है जीरो डिग्री, इसको बोलते हैं इक्वेटर, ये जीरो डिग्री पर है। तो इस इक्वेटर से जो ऊपर पार्ट्स होता है, अपर पार्ट्स में इधर, तो इसको बोलते हैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, और नीचे वाले पार्ट्स को बोलते हैं साउथर्न हेमिस्फीयर। ठीक है, उसी प्रकार सेम जो है आपका ये जो, अ, लॉन्गिट्यूड है ज़ीरो डिग्री, उससे लेफ़्ट के साइज़ को बोलते हैं, लेफ़्ट के डायरेक्शन मतलब जो प्लेस है उसको बोलते हैं वेस्ट और इसको बोलते हैं राइट साइड को बोलते हैं ईस्ट। तो यहाँ पर दिया हुआ कि जो इंडिया का टोटली पार्ट्स आप यहाँ देख सकते हैं मैप में कि जो इंडिया का ये पार्ट्स दिया है, ये क्या है? आपका ज़ीरो डिग्री लैटिट्यूड से ऊपर है, यानी कहाँ पर है? नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, ओके? तो ये इंटायर है। The main land extend between the latitude of eight degree four minute north and thirty seven degree six minute north. तो हम इसको देखने का प्रयास करेंगे and longitude sixty eight degree seven minute east and ninety seven degree twenty five minute east. तो हम इसको एक मैप में सम, समझने का प्रयास करेंगे। हम देखते हैं अलग मैप में, जो आप यहाँ देख सकते हैं एक इंडिया का मैप है। थोड़ा छोटा कर देते हैं इसको। तो आप ये देख रहे हैं कि ये जो पार्ट्स है इंडिया का, तो आप देख रहे हैं कि जो आपका नॉर्थन पार्ट्स है, यहाँ पर लिखा हुआ है एट डिग्री फोर मिनट, और ये जो ऊपर में है आप देखेंगे यहाँ पर तो thirty seven degree six minute का आपको डिग्री दिखाई देगा। यानी कि जो इंडिया का जो फैलाव है, इंडिया का जो विस्तार है, आपको नॉर्थ में 8.4 degree minute sorry 8 degree 4 minute और आपको साउथ में थर्टी सेवन सॉरी नॉर्थ में है thirty seven degree six minute और साउथ में है एट डिग्री फोर मिनट। उसी प्रकार हम लैंग्वेज लैटिट्यूड की बात करते हैं तो आपको गुजरात जो देख रहे हैं, हम गुजरात का एरिया जो है वो 68 डिग्री सेवन मिनट वेस्ट है और यहाँ पर देखें अरुणाचल प्रदेश का जो एरिया है वो है 97 डिग्री 25 मिनट ईस्ट है। तो ये आपको इंडिया का जो आप देख रहे हैं इस तरह से जो प्रसार है वो इस तरह का है लैटिट्यूड और लैंगिट्यूड पे, ठीक है। चूंकि हम मैप में एक ऐसा हमारा पार्ट होता है मैप जिसको समझने में हमें इजी होता है और हम इसको इजीली समझ लेते हैं, ओके। आगे देखते हैं। The Tropic of Cancer 23 degree 30 minute north divide the country into almost equal two parts. तो हम यहाँ एक बार देख लेते हैं फिर से एक बार। To the souther south east and the south south west of the main main land lie the Andaman and Nicobar Island and the Lakshadweep Island in Bay of Bengal and Arabian Sea respectively. तो हम देखते हैं यहाँ पर ये आपको, तो यहाँ देखते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है 24 के आसपास है, नियर अबाउट इसका होता है 23 एंड हाफ डिग्री, ठीक है, आपके वेस्ट से 23 degree and 23 and half degree जो है ईस्ट। इस लाइन को बोलते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। तो आप देख सकते हैं जो लाइंस है लगभग इंडिया को दो भागों में इक्वल डिवाइड करता है। एक क्वेश्चन आता है कि इंडिया में जो है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर किन किन राज्यों से हो गुजरता है और कितने, तो आप देख सकते हैं आप आठ आठ राज्य हैं, एट स्टेट्स हैं, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, Chhattisgarh, Jharkhand, West Bengal, Tripura and Mizoram. इन आठ राज्यों से होकर आपका जो है ट्रॉपिक ऑफ़ कैंसर जो है वो गुजरता है। और ये क्या करता है कि इंडिया को इक्वली दो भागों में लगभग डिवाइड करने का काम करता है। ठीक है, तो हम आगे देखते हैं। और ये जो आपका लॉन्गिट्यूड है, जो आपका, जो कि eight degree four minute south और thirty seven degree six minute जो है आपका नॉर्थ, ये क्या करता है, इंडिया को दो भागों में बांटता है, west side and east side. अब कहते हैं कि ये क्या करता है कि आपके जो इंडिया का जो ये पार्ट्स है, इसको बोलते हैं पेनिनसुलर पार्ट्स। ये क्या करता है कि इंडिया जो वर्ल्ड, ये आपका ओशियंस है, इसको दो भागों में डिवाइड करने का काम करता है, Arabian Sea and Bay of Bengal. Arabian Sea आपके इंडिया के वेस्ट साइड में है और बे ऑफ़ बंगाल जो है इंडिया के ईस्ट साइड में है। देखते हैं कि यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट बातें पूछी जाती है कि आईलैंड के बारे में। देखते हैं यहाँ पर जो अरेबियन सी हमारे कंट्री के जो वेस्ट साइड में है, वहां पर लक्षद्वीप आइलैंड है और ईस्ट साइड में क्या है, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड है। तो हमेशा इसको याद रखना पड़ता है कि बार बार कहीं पूछता है कि जो अरेबियन सी है उसमें कौन से आइलैंड है या फिर लक्षद्वीप किस ओशियन में है। तो आप इसको मैप से ध्यान से देख लीजिएगा और इसको समझने में इजी होता है। ओके, एक यहाँ पॉइंट दिया हुआ है ड्यूनो में, आपको याद रखना होगा जानकारी के लिए। The southern most point of India, Indian Union, Indira Point. बेटा ये इंदिरा पॉइंट आप इसको नोट कर लीजिएगा, जब नोट्स बनाएंगे तब इसको याद रखिएगा, ठीक है। तो इंदिरा पॉइंट क्या है, southern most point of India, India का सबसे दक्षिणी पॉइंट क्या है, इंदिरा पॉइंट, ठीक है। तो आप इसको नोट कर लीजिएगा और हम तब फिर हम नेक्स्ट पॉइंट पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।